Welcome to Zero Se Genius Tak. इस वीडियो के टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे bhartiye sambhidan के 10 ऐसे सवालों को जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, लोकसभा और राज्यसभा के सर्वाधिक सदस्यों की संख्या कितनी है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। लोकसभा और राज्यसभा के सर्वाधिक सदस्यों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 552 और 250। क्वेश्चन नंबर 2, कौन लोकसभा में कभी भी विरोधी दल का नेता नहीं रहे हैं? बहुत अच्छे सवाल है। कौन लोकसभा में कभी भी विरोधी दल का नेता नहीं रहे? आंसर हो जाएगा option number D Arun Jaitley. Question number 3, Rajya Sabha के सदस्य किसके द्वारा निर्वाचित होते हैं? राज्यसभा के सदस्य किसके द्वारा निर्वाचित होते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 4, लोकसभा के सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करता है? आंसर हो जाएगा option number C Lok Sabha speaker. Question number 5, हमारे भारत संविधान का तीसरा भाग किससे संबंधित है? संविधान का तीसरा भाग, सवाल क्या है जी सुन लीजिए। bhartiye sambhidan का तीसरा भाग किससे संबंधित है? bhartiye sambhidan के तीसरा भाग किससे संबंधित है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी मौलिक अधिकारों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 6, लिब्राहन आयोग किससे संबंधित है? लिब्राहन आयोग किससे संबंधित है? लिब्राहन आयोग आपने नाम सुना होगा। आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाबरी मस्जिद विध्वंस से संबंधित है। आगे सवाल है, कौन इनमें से सबसे लंबे समय तक भारत का प्रधानमंत्री बने रहे? इनमें से कौन सबसे लंबे समय तक भारत के प्रधानमंत्री के पद पर बने रहे? आंसर होगा option number B Jawaharlal Nehru. Question number, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। आंसर है option number D, Lord Mountbatten. Question number nine, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत में एक उपराष्ट्रपति भी होंगे? किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत में एक उपराष्ट्रपति भी होंगे? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तिरसठ में। क्वेश्चन नंबर टेन, किसी विधेयक को धन किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा अध्यक्ष। आपके लिए एक सवाल है, जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और आपने पिछले संविधान वीडियो को नहीं देखे थे तो आप देख लीजिए। मिलता हूं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।